अरे दोस्तों, हम देख रहे हैं होम साइंस, ठीक है। होम साइंस का ये वीडियो जरूर देख लेना, grah vigyan का, क्योंकि ये वीडियो में जो है आपके एग्जाम स्कोर 40 के नाम से ये वीडियो जो है ना, इसमें सारे एमसीक्यू डाल दिए गए हैं। अगर इसको पढ़ लेते हो तो एमसीक्यू की टेंशन बिल्कुल फ्री हो जाओ। मैंने कह दिया, आपसे वादा कर दिया तो वादा कर दिया, आप इसको पढ़ लेना, ठीक है। तो आराम से आपके 40 में से 40 आने वाले हैं। अब आते हैं हम सब्जेक्टिव क्वेश्चन की तरफ, जिसमें 2 और 3 और 5 मार्क्स के आंसर देखेंगे। पहले क्वेश्चन चैप्टर को लेते हैं, इसमें आपका मौद्रिक आय से क्या आशय है ये बताना है। आंसर आप देख लेना, मैं फटाफट क्वेश्चंस को दिखा देता हूँ। और दूसरा है आपका बजट को परिभाषित करना है, और तीसरा है पारिवारिक आय को परिभाषित कीजिए। तो यहाँ पे 3 क्वेश्चंस आप देख रहे हैं। इसको मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूँ ताकि थोड़ा सा बच्चे जो नहीं देख पाते हैं छोटे स्क्रीन पे तो वो देख सकते हैं। तो 2 क्वेश्चन आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। इसके बाद में तीसरा और चौथा क्वेश्चन आपके सामने है। तो यहाँ पे पारिवारिक आय को परिभाषित करना है और मौद्रिक आय प्राप्त करने के कोई 4 स्रोत लिखने हैं। सारे आंसर्स लिखे गए हैं, टेंशन फ्री रहो और बिल्कुल सिंपल वर्ड में है ताकि आपको याद हो जाए। लघु उत्तर ये जो 3 अंकों के प्रश्न पूछे जा सकते हैं, देखिए प्रश्न कोई सा भी कहीं पूछ सकता है, ठीक है। आपसे केवल अगर 2 अंकों में पूछेगा तो केवल इनके नाम लिखने होते हैं, अगर 3 अंकों में पूछेगा तो डिस्क्राइब करना होता है, 5 अंकों में है तो ज़्यादा डिस्क्राइब करना पड़ता है, बस, ठीक है ना। तो अंकों का टेंशन मत लो, क्वेश्चन याद होने चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे अंक कौन सा है क्या है उससे मतलब मत रखो। तो यहाँ पे 2 नंबर के आं-, आंसर देखिए आपने, अभी 3 नंबर के आंसर्स में पारिवारिक आय को बढ़ाने के 4 उपाय आपको बताने हैं। कोई भी 4 उपाय आप अपनी मर्जी से लिख सकते हैं। 2 उपाय आपके सामने स्क्रीन पे है और उसके बाद में ये 3 और 4 नंबर उपाय है। इसके बाद में है आपका ये जैक में 2009 और 13 में आ चुका है। उचित उदाहरण के साथ में प्रत्यक्ष तथा अप्रत्यक्ष आय के माध्यम को स्पष्ट करना है। ये क्वेश्चन 2 तरीकों से और पूछा जा सकता है, जो यहाँ पे अथवा है, प्रत्यक्ष आय अप्रत्यक्ष आय क्या है और प्रत्यक्ष आय और अप्रत्यक्ष आय में क्या अंतर है, इस तरह से भी पूछा जा सकता है। तो आप आसानी से ये आंसर तीनों में दे सकते हैं। तो यहाँ पे जो उत्तर है और ये रहा। और जब ये जो आप वीडियो देख रहे हैं तो इस वीडियो को देखते हुए मैं आपको एक चीज़ नोट करा देता हूँ कि अगर आप लोगों का सपोर्ट सही रहा, वीडियो आप लोगों को लगता है कि सही है और आपको सारे चैप्टर्स के चाहिए तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना और मैक्सिमम शेयर कर देना ताकि मैक्सिमम कमेंट आए, क्योंकि मुझे पता चले कि वीडियो आपको ज़रूरत है या नहीं, कि मैं अपना टाइम वेस्ट कर रहा हूँ। तो मुझे ये क्लियर हो कि स्टूडेंट्स की इसका आवश्यकता है या नहीं। तो आवश्यकता जब भी पता चलेगी जब आपके कमेंट्स आएंगे और आपका अपने आप एक कमेंट से काम नहीं चलेगा, आपके सारे दोस्त करें तब जाके, मतलब हज़ारों में कमेंट्स आए तो जाके मैं इसके नेक्स्ट चैप्टर को अपलोड कर देता हूँ, नहीं तो, अ, मेरा जो है समय बहुत कीमती है आप लोगों के लिए, मैं बताने के लिए बस इतना कह रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दोबारा से मैं एक बार क्लियर कर देता हूँ। तो ये क्वेश्चन जो है आपको अप्रत्यक्ष और वास्तविक आय बता सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है इस तरह से आपको क्लियर कर देना, प्रत्यक्ष आय और अप्रत्यक्ष आय। इसके बाद में है मौद्रिक आय और आत्मिक आय के मध्य अंतर आपको बताना है, तो इस तरह से आप दोनों आय को लिख सकते हैं डेफिनेशन। वास्तविक आय तथा आत्मिक आय में अंतर बताना है तो इस तरह से आप लिख सकते हैं। इसके बाद पारिवारिक आय, अ, आप परिपूर्ति के 4 जो है कारण लिख सकते हैं, तो 4 कारणों को आपको लिख देना है, सिंपल सिंपल, अ, केवल लाइन डाल के, ठीक है। एक एक वर्ड आप लिख सकते हैं समझाने के लिए। इसके बाद में है आपका अपने खर्च, खर्चे को लेखा रखना क्यों आवश्यक है, ये आपको बताना है। तो उसको लेखा रखना क्यों आवश्यक है, यानी उसका हिसाब किताब रखना क्यों आवश्यक है, ये आपको बताना है। इसके बाद में है आपका एक परिवार को उसकी वास्तविक आय बढ़ाने के लिए क्या चार सुझाव आप दे सकते हैं, वो आपको बताना है। तो यहाँ पे चार सुझाव आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पे आपके सामने है, ठीक है। तो इन चार सुझावों को लिख सकते हैं। वास्तविक आय का आशय क्या है, यहाँ पर वास्तविक आय का आशय बताया गया है। इसके बाद में पारिवारिक आय क्या है और ग्रास एवं कैंडल के अनुसार जो है परिभाषित करना है। तो ग्रास का जो है आप डेफिनेशन जो है इस तरह से लिख सकते हैं। तो डायरेक्ट भी पूछ सकता है ग्रास एंड कैंडल के अनुसार पारिवारिक आय क्या है, इस तरह से भी पूछ सकता है। और यहाँ पर जो है इसके क्वेश्चन है, तो आपके कमेंट का इंतजार रहेगा, ये बात ध्यान रखना है। बजट की परिभाषा दीजिए। बजट का परिभाषा जो है 2013 में, 2014 में ये क्वेश्चन आय आय और व्यय में संतुलन कैसे ला सकते हैं। बहुत ही सिंपल सा एक लाइन उत्तर है, तो ये तीन अंकों का हो नहीं सकता है, तो एक नंबर में, दो नंबर में पूछ सकता है, आपसे दो नंबर में पूछ सकता है। किसी एक परिवार का उदाहरण देते हुए पारिवारिक आय पर प्रकाश डालना है, तो ये रहा आपका प्रकाश, खूब डालिए। इसके बाद में है आपका तेरह नंबर क्वेश्चन, हिसाब किताब रखने के प्रकार उचित उदाहरण के द्वारा जो है प्रत्येक का वर्णन आपको करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप तेरहवें का जब फर्स्ट पॉइंट आपको लिखना है, ये लिखना है डेली अकाउंट, साप्ताहिक हिसाब जो है वीकली अकाउंट और वार्षिक हिसाब यानी कि ईयरली अकाउंट जो है आप बता सकते हैं। इसके बाद में हिसाब किताब रखने से क्या अभिप्राय है, इसकी आवश्यकता पर प्रकाश डालिए। तो यहाँ पर जो है हिसाब किताब क्यों रखना है ये बताना है, उसके बाद में उसकी आवश्यकता क्या है ये बताना है। दोनों चीज़ें बताना है कि हिसाब किताब रखना से क्या अभिप्राय है और इसकी आवश्यकता पर प्रकाश डालना है। तो आवश्यकता जो है आप आसानी से बता सकते हैं। एक परिवार की आय जो है छः हज़ार प्रति माह है, इस परिवार का जो है एंजिल के सिद्धांत की सहायता से बजट तैयार करिए। तो एंजिल का सिद्धांत जो है इस तरह से आपका होगा, जिसमें एंजिल का सिद्धांत क्या कहता है, भोजन पे साठ परसेंट परसेंट वह है, ये परसेंटेज याद रखना है, अमाउंट कुछ भी दिया हो इस अमाउंट का परसेंटेज यहाँ पे लिख देना है। समझ में आया कुछ? अरे भैया परसेंटेज तो लिखना आता है, इतना तो आसान है। बस जो भी अमाउंट है, दस हज़ार हो, पचास हज़ार हो, साठ हज़ार हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन उसका जितना यहाँ पे अमाउंट दिया है उसका भोजन पे साठ परसेंट आएगा, वस्त्र पे अठारह परसेंट आएगा, मकान किराए पे बारह परसेंट आएगा, ईंधन पे पाँच परसेंट, शिक्षा और चिकित्सा पर बाकी आपका पाँच परसेंट। इन सभी को ऐड करोगे तो कुल खर्च जो है आपका उतना ही आ जाएगा जितना आपने यहाँ पे डाला है। तो परसेंट के हिसाब से डालना, ठीक है। ये परसेंटेज नोट कर लो, जैसे भी आपको याद होता है याद कर लो, ठीक है। ये परसेंटेज आपको याद होनी चाहिए कि किस पे कितना व्यय होना है, ठीक है। परसेंटेज इस मात्रा से इसको नहीं रटना है, यहाँ पे जो चीज़ दिया जाएगा उसका इतना परसेंट लिख देना है। साठ का जिसका भी परसेंटेज निकालना हो तो मैं बता देता हूँ परसेंटेज निकालने का फॉर्मूला क्या होता है कि जो आपका ये साठ है ना, तो साठ बटे में सौ और गुणा में जो ये रकम है इसको कर दो, ठीक है। समझ में आया कुछ? दोबारा बोल रहा हूँ, ये जैसे अट्ठारह परसेंट निकालना है तो आप करो कि अट्ठारह बटे में सौ, ठीक है, और गुणा में जो है ये आप जो रकम दी जाएगी उसको, तो वो आपका अट्ठारह परसेंट आ जाएगा। जैसे कि अट्ठारह बटे में सौ गुणा में छः हज़ार, छः हज़ार में से आप देखोगे कि बटे में इसका सौ है तो दो जीरो तो यहाँ से कट गया, ठीक है, तो बचा कितना, साठ बचा, और अट्ठारह से आपको गुणा करना है तो अठारह से गुणा करोगे साठ को तो कितना आ जाएगा आपका, आराम से देख लो करके, समझ में आया। अट्ठारह छिक्के एक सौ आठ होता है ना, तो एक सौ आठ और एक आगे जीरो है तो एक सौ आठ, समझ में आ गया होगा सभी को यार। आगे बढ़ता हूँ, इसमें जो है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें क्या है, पाँच नंबर के अंक जो पूछे जा सकते हैं तो चार विभिन्न भिन्न उपायों की विवेचना कीजिए जिसमें पारिवारिक आय की परिपूर्ति की जा सकती है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको इस तरह के आंसर लिखने हैं। पहला पॉइंट ये है, दूसरा पॉइंट है और तीसरा पॉइंट आपके सामने है। इसके बाद में चौथा पॉइंट है, उसके बाद में दूसरा जो क्वेश्चन है, इसमें उदाहरण का प्रयोग करते हुए मौद्रिक आय तथा वास्तविक आय में अंतर बताना है और एक परिवार की वास्तविक आय बढ़ाने के लिए दो सुझाव आप दे सकते हैं, क्या दे सकते हैं वो बताना है। मौद्रिक आय को आप बता दीजिएगा। इसके बाद में है आपका वास्तविक आय, यहाँ पर बता सकते हैं। वास्तविक आय बढ़ाने के क्या सुझाव हैं, ये आप आसानी से दो शब्दों में बता सकते हैं। इसके बाद में परिवार में होने वाले दैनिक खर्च को रिकॉर्ड करने का खाता बनाइए। तो कोई भी आप जो है खाता अपने हिसाब से एक बता सकते हैं, नमूना दे देंगे, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो इस तरह का जो है दैनिक खर्च है, आपका क्रम संख्या आ जाएगा, वस्तु का नाम, मात्रा, दर, मूल्य और अन्य विवरण कुछ रखना चाहते हैं तो इसमें आप कर सकते हैं, ठीक है। नहीं तो कोई ज़रूरी नहीं है, मतलब ये केवल आपको टेबल बनानी है, इसमें कुछ लिखना नहीं है, तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। इसके बाद में है परिवार को एक दिन के व्यय को रिकॉर्ड करने के लाभ बताइए। तो एक दिन में कितना खर्च होता है उसको अगर हम रिकॉर्ड करते हैं तो उसका क्या लाभ है। पाँच जो है क्वेश्चन, घरेलू लेखा जोखा कितने प्रकार का हो सकता है तथा इनकी क्या उपयोगिता है, ये आप बता सकते हैं आसानी से, ठीक है। यहाँ पर देख लीजिए इसको, और यहाँ पर जो पूरा का पूरा हिसाब किताब है आपके सामने। और ये है छठा क्वेश्चन, महिलाओं द्वारा पारिवारिक आय की वृद्धि करने में सहायक दो साधनों को लिखिए। तो महिलाओं द्वारा जो भी आप लिख सकते हैं दो यहाँ पर लिख सकते हैं, क्योंकि ये पाँच नंबर का क्वेश्चन है, लेकिन आपको लग नहीं रहा कि पाँच नंबर का क्वेश्चन है, तो ये दो नंबर में, तीन नंबर में पूछा जा सकता है, तीन नंबर में, ठीक है। पारिवारिक आय के अनुपूरक साधन क्या है ये आपको बताना है। तो अनुपूरक साधन जो है यहाँ पर एक है आपका, इसके भी पार्ट्स हो सकते हैं, तो इन पार्ट्स को लिख सकते हो। एक एक दो दो लाइनें लिखना है, ऐसा नहीं कि आपको बहुत ज़्यादा लिखना है, बस आप पढ़ लीजिए, आपको समझ में आना चाहिए। बहुत ही सिंपलेस्ट वर्ड में लिखा गया है, आपको एक बार पढ़ते ही समझ में आ जाएगा। मेरे पास समय होता तो मैं आपको सारा का सारा आराम से बता देता। अगर आप लोगों का रिस्पॉन्स पहले से भी रहता है कि सर हमें, क्योंकि आपने देखा होगा कि मैंने पहले भी यूपी बोर्ड ने मेरे से डिमांड किया था Home Science का, मैंने उसके लिए डाल दिया, और एक बोर्ड ने और Home Science के लिए डिमांड किया था तो उसको भी डाल दिया, तो दोनों के लिए डाल दिए थे। तो आप भी अगर डिमांड करते हैं, लेकिन डिमांड का मात्रा होना चाहिए, ऐसा नहीं कि दो बच्चों के डिमांड से, ऐसा नहीं है कि समय अपना जो है कीमती होता है, सभी को पता है, आपका भी समय कीमती है और मेरा भी। तो यहाँ पर जो है ये पॉइंट्स लिख सकते हैं, और दूसरा पॉइंट ये आ जाएगा, इसके सब पॉइंट्स ये आ जाएंगे बजट बना करके और विभिन्न प्रयासों द्वारा है, यहाँ पर भी आ जाएगा आपका। और तीसरा आ जाएगा मानवीय साधनों का विकास करके, और उसके बाद में आठवां क्वेश्चन आ जाएगा पारिवारिक आय के विभिन्न प्रकारों का वर्णन करना है, या फिर पारिवारिक आय कितने प्रकार की होती है, या फिर बोल सकता है आपको इन दोनों में से किसी तरह का क्वेश्चन। तो आप यहाँ आर्थिक और मौद्रिक आय बता सकते हैं पहले, उसके बाद में जो है आय कितने प्रकार की हो, आर्थिक या मौद्रिक, वास्तविक और अमौद्रिक, प्रत्यक्ष आय, अप्रत्यक्ष आय, मासिक आय, ठीक है। तो इसमें जो आय के विभिन्न प्रकार के परिवार के बता दिए, ठीक है। ऐसा जरूरी नहीं है कि आपको ज़्यादा डिटेल में जाना है। पारिवारिक आय के मुख्य स्रोतों को बताइए, तो कैसे कैसे मजदूरी से हो सकता है, वेतन से हो सकता है, ब्याज से हो सकता है, किराए से होता है, लाभ से हो सकता है, ये सारी चीज़ें हैं, पेंशन से हो सकता है। इसके बाद में बीमारी और दुर्घटना की प्राप्त राशि जो है इंश्योरेंस है उससे हो सकता है, और रॉयल्टी से हो सकता है, उपहार गिफ्ट कोई दे दे पैसे वो भी हो सकता है ना।
और जैसे है लॉटरी है, ये भी एक आपका है। पैतृक संपत्ति तो है ही, सबके पास बाप दादा की कमाई तो रहती है, ऐसा तो कोई है नहीं, ठीक है। तो चाहे आप हो चाहे आपके फादर हो, सबके पास में बाप दादा की कमाई है और ये नियम है, चलता रहेगा। दसवां जो है पारिवारिक आय वृद्धि के महत्व एवं तरीकों को समझाइए। तो यहाँ पर जो है पारिवारिक आय के वृद्धि के तरीके बता देंगे, ये पॉइंट लिख देना, लिखना चाहो तो, नहीं तो सीधे सीधा आप वृद्धि के तरीके first point, second point, third point, ठीक है, सेकंड पॉइंट आप देख लो, इसके बाद में थर्ड पॉइंट ये है और इसके बाद में आपका जो है धन व्यवस्थापन भी कर सकते हैं। इस तरह से करके आप इस जो है सारा आंसर लिख सकते हैं। ग्यारहवा जो क्वेश्चन है इस चैप्टर का, इसमें है आपका एक मध्यवर्गीय परिवार का अनुमानित बजट तैयार करें और उससे होने वाले विभिन्न लाभ का वर्णन करें। तो यहाँ पे झूठ मूठ का आप अपनी मर्जी से कोई भी ले सकते हैं और इसमें ध्यान रखिए मध्यवर्गीय परिवार की अनुमानित बजट। तो यहाँ पर देखिए मध्यवर्गीय परिवार जो है ये परसेंटेज खर्च करेगा, तो इस परसेंट से आप कुछ भी मान लीजिए, आप मान लीजिए दस हज़ार मान लीजिए, पंद्रह हज़ार मान लीजिए, आप माना है कि एक परिवार की आय मान लीजिए ये है, तो आप अपनी मर्जी से इस, इसको भी याद कर सकते हैं चाहे तो। तो ये <coughs> आप लिख करके इसका पचास परसेंट लिखेंगे तो छः हज़ार आएगा, पंद्रह परसेंट वस्त्र पे, आवास पे ग्यारह परसेंट, ईंधन पे पाँच परसेंट, शिक्षा पे बारह परसेंट और बचत पे सात परसेंट। तो इस तरह से जो है आप देख सकते हैं आदर्श बजट होता है आई माइनस वाई बराबर बचत। तो यहाँ पे बचत कितना आ गया आपको आठ सौ चालीस रुपये आ गया, तो ये एक आदर्श बजट मान सकते हैं। तो इस तरह से आप बता सकते हैं, बजट के लाभ जो है बता सकते हैं। ये आपका जो है आंसर इस तरह से कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद में है हिसाब किताब रखने की विभिन्न विधियों के विधियाँ जो उचित उदाहरण देकर के समझाइए। तो यहाँ पर विधियों का दिया गया है उदाहरण के साथ में, तो इस आंसर को आप नोट कर सकते हैं। तो ये है आपका अंतिम क्वेश्चन और यही है पॉइंट्स, ठीक है। तो ये अंतिम क्वेश्चन था और जो मैंने आपको स्टार्टिंग में वीडियो बनाया था, अगर आप वो देख लेते हैं तो आप आसानी से अच्छा स्कोर कर सकते हैं। जय हिंद और आपके एग्जाम्स के लिए बेस्ट ऑफ लक। अगर नेक्स्ट वीडियो आप चाहिए, नेक्स्ट चैप्टर सारे चाहिए तो आप जल्दी से जल्द कमेंट करें। मैक्सिमम कमेंट हज़ारों में आ जाएं तो मैं अपने आप इसको अपलोड कर दूंगा। दूसरा चैप्टर अभी के अभी कर दूंगा। अगर आपका सुबह तक आता है तो सुबह तक कर दिया जाएगा, जैसे भी आपका, क्योंकि फीडबैक होना बहुत ज़रूरी है। बच्चे नहीं इंटरेस्ट ले रहे हैं तो आपके लिए मैं अगर जो आप ये मैं आपके लिए स्टडी मटेरियल आपके लिए तैयार कर रहा हूँ, दूसरे बच्चे का मतलब मेरा होल्ड पे है, वो बच्चे इंतजार कर रहे हैं। तो ऑब्वियस सी बात है, आप लोगों के कुछ बच्चों का कमेंट आएगा Home Science के सर सब्जेक्टिव बता दीजिए हमारे को क्या पढ़ना है, तो मैं ये बता रहा हूँ। बाकी एम सी क्यूज़ ऑलरेडी प्रोवाइड कर चुका हूँ कल से, तो आपको आज दूसरा दिन हो चुका है एम सी क्यू का, दो दिन में मैंने आपको प्रोवाइड कर दिया है। अभी अभी मैंने आपको ऊपर भी प्लेलिस्ट दिखाई, वो आपको थंबनेल दिखाया, उस थंबनेल को देख लेना, प्लेलिस्ट आपके सामने आने वाली है। Thank you very much, have a good day.